अब हम लोग यहां पर बात करेंगे next chapter के उपर और यह हमारा next chapter items है इसमें देखते हैं कौन-कौन से important topic है जो आपको करना चाहिए तो जो सबसे जादा important है इस chapter में वह आपको बोर atomic model है जिसमें कि आपको तीनों postulate जो बोर atomic model के हैं तीनों postulate उसको ध्यान में रखना है फिर इ videos of the anath orbit, speed of the electron in the anath orbit और energy of the electron in anath orbit इनके तीनों के formula आपको derive करने के लिए आते हैं फिर इसके बाद आपका wavelength in terms of redberg constant वह आपको derive करने आ सकता है तो उस formula को धियान में रखना है प्लस इसमें जो बहुत important point है वह आपका है यहां पर energy level diagram यह है emission spectrum of the hydrogen atom जिसमें आपके लाइमन बामर पास्टन बगरा है इसके उपर question आते रहते हैं तो उसको धियान में रखना है अब देखिए यहां पर कि next topic जो इसमें important है वो देख लेते हैं हम लोग यह आपका डी ब्रोगली explanation of Bohor's second postulate of quantization यह भी NCRT ने दे रखा है तो इसको एक ब इन फिफ्ट और सिख्ट कर लीजे एक्सराइज में थर्ड फिफ्ट सेवन नाइन थाटीन फिप्टीन और सेवन तेन यह सारे प्रॉलम्स और यह सारे question आप exercise और एक्जांपल के कर लीजे ताकि आपका इस chapter से रेलेटेड जो application part है वो आपका cover-up हो जाएगा अब हम लोग बात करतें नेक्स चेप्टर के उपर